किसी से जब हम मिलते हैं तो मानो या ना मानो वो लोग सबसे पहले हमारे फेस को देखकर जज करते हैं। फेस हमारे लुक्स में 80% मैटर करता है और बहुत से मेरे भाइयों को ये प्रॉब्लम है कि उनका फेस उतना अट्रैक्टिव नहीं दिखता है। तो अब टेंशन मत लो, क्योंकि आज की वीडियो में मैं ऐसे 7 चीजें बताने वाला हूँ जो आपके लुक्स को 10 गुना इंप्रूव करेंगे। और ये सातों चीजों में बॉडी बना लो, गोरे हो जाओ, ये सब नहीं बोलूंगा, बल्कि ऐसी ग्रूमिंग हैक्स बताऊंगा जो हर मॉडल यूज करता है। एंड ये 7 चीजें तो जरूरी है ही, लेकिन जो नंबर 6 एंड 7 वाले हैं वो बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। सो वीडियो को शुरू करते हैं। Number 1, burn your face fat. Chubby cheeks बच्चों पर क्यूट लगते हैं, हम जैसों पर नहीं। अगर आपके फेस पर भी फैट है तो उसको आपको कम करना है, क्योंकि ब्रो अगर आपके फेस पर फैट है तो वो भद्दा फेस लगता है एंड उस पर आप फिर कितना भी कुछ भी इन्वेस्ट कर लो कुछ फायदा नहीं होगा, क्योंकि अट्रैक्टिव दिखने के लिए आपका फेस शार्प होना चाहिए। इसीलिए models का face slim, sharp and structured में होता है। फैट कम करने के लिए आपको 10 से 15 मिनट फेशियल एक्सरसाइज करनी है, जो आपको यूट्यूब पर आराम से मिल जाएंगी। एंड आपको डेली 45 मिनट का कार्डियो करना है, इससे ओवरऑल आपकी बॉडी का फैट भी कम होगा। Number 2, remove facial hair. Unwanted hair like आपके नाक, कान, आपके फोरहेड पर, आपकी पैची बियर्ड, ये सबको आपको मेंटेन रखना है। ये फेशियल हेयर आपके लुक्स को डर्टी और अनअट्रैक्टिव बनाती है। ये सबको हफ्ते में एक बार कट करना है। बहुत से लोग इसको इग्नोर करते हैं, लेकिन ब्रो ये छोटी छोटी चीजें आपके लुक्स को क्लीन एंड अट्रैक्टिव बनाएंगी। अगर आपकी बियर्ड आती है तो उसको आपको मेंटेन रखना है, लाइक लाइंस एंड उसके एजेस। और अगर आपको पैची बियर्ड आती है तो उसको क्लीन शेव ही रखना है, क्योंकि वो पैची बियर्ड बहुत गंदी लगती है और models क्लीन शेव ही प्रेफर करते हैं, क्योंकि उसमें फेस ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है। Number 3, have a good skin care routine. Models उनकी एक चीज का बहुत ध्यान रखते हैं और वो है उनकी स्किन। अगर आप बहुत गोरे भी हो लेकिन अगर आपके फेस पर pimples, black heads, dark spots होंगे तो वो आपको अनअट्रैक्टिव बनाते हैं। आपको models की तरह एक क्लियर स्किन रखनी है, क्योंकि अगर आपकी स्किन बिना किसी दाग धब्बों के क्लियर रहेंगी तो आपका फेस बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव दिखता है। करना कुछ नहीं है, बस आपको एक अच्छे फेस वॉश से दिन में 2 बार फेस वॉश करना है एंड डेली मॉइस्चराइजर लगाना है, इससे आपकी स्किन स्मूथ रहेंगी। एंड बाहर जाते वक्त आपको सनस्क्रीन लगानी है, क्योंकि ये आपको टैनिंग एंड डार्क स्पॉट से बचाएगा। एंड हफ्ते में एक बार आपको स्किन को एक्सफोलिएट करना है। इसमें मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा वरना वीडियो लंबी हो जाएंगी। अगर आप मॉडल स्किन केयर रूटीन पर डेडिकेटेड वीडियो चाहते हो तो कमेंट में एक बार यस लिख देना। Number 4, dressing sense. Face के बाद लोग आपके ड्रेसिंग सेंस देखते हैं, आपके कपड़े ही आपकी पर्सनैलिटी बताते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप सिर्फ ब्रांडेड चीजें पहनो, नहीं, आपको सिर्फ आपके पास जो है उसे ही ठीक करना है। लाइक आपके क्लोथ्स क्लीन एंड टाइडी रखना है, शर्ट आपको हमेशा प्रेस करके पहनना है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको कलर कॉम्बिनेशन आना चाहिए, लाइक किस पैंट पर कौन सा शर्ट या टी शर्ट अच्छी लगेंगी, शूज इस पर कौन सा अच्छा लगेगा, एक्सेसरीज, ये सब चीजें लोग नोटिस करते हैं। सो कुछ भी छपरी मत पहनो, एक अच्छा ड्रेसिंग सेंस बनाओ। अगर आपको ड्रेसिंग सेंस के बारे में डिटेल में जानना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दो, क्योंकि ऐसे ही फैशन के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। This video is sponsored by Zingavita.
आज के टाइम पे बहुत सारे मल्टीविटामिन ब्रांड्स मार्केट में आ गए हैं, लेकिन कौन सा हमारे लिए बेस्ट रहेगा ये सब में हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जिंगाविटा के मल्टीविटामिन्स आपके लिए बेस्ट रहेंगे। ये ब्रांड काफी जेन्युइन है। जिंगाविटा में मल्टीविटामिन्स, ओमेगा 3, कैल्शियम, ये सबके सप्लीमेंट्स आपको मिल जाएंगे। हमको मल्टीविटामिन्स क्यों लेना चाहिए? क्योंकि ये हमारे मसल स्ट्रेंथ को बढ़ाता है, आई हेल्थ को बेस्ट करता है, हमारे स्किन में ग्लो लाता है, हेयर क्वालिटी इंप्रूव करता है और ये हमारे इम्यून सिस्टम एंड हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। हमारे भाग दौड़ की जिंदगी में हम हमारे डाइट में एसेंशियल विटामिन नहीं ले पाते और कुछ भी खा लेते हैं, इसलिए आप डेली जिंगाविटा के मल्टीविटामिन्स टैबलेट ले सकते हो। इससे बॉडी को एसेंशियल विटामिन्स मिल जाएंगे। ये ISO and HACCP certified company है एंड ये soya free, gluten free and sugar free भी है। मैं इसे काफी दिनों से यूज कर रहा हूँ एंड मुझे इसके रिजल्ट्स काफी पसंद आए। अगर आपको ये बाय करना है तो अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट दोनों पर ये अवेलेबल है एंड इनकी पर्सनल साइट भी है, आप वहां से भी बाय कर सकते हो। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। नंबर 5, आईब्रोज। models अपने आईब्रोज हमेशा वेल शेप्ड रखते हैं एंड उनके आईब्रोज काफी थिक एंड अच्छे होते हैं। इससे आंखें भी बहुत खूबसूरत एंड अट्रैक्टिव लगती है। आईब्रोज आपके लुक्स में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। ये दिखने में तो काफी छोटी चीज है, लेकिन आपके लुक्स को काफी अट्रैक्टिव बनाते हैं। अगर आपके आईब्रोज ज्वाइंट है या फैले हुए हैं तो उनको थ्रेडिंग करानी है या फिर उसको चिमटे की मदद से एक्स्ट्रा बालों को निकालकर शेप में रखना है। अगर आपके आईब्रोज पतले हैं तो एक होम रेमेडी है जिससे आपके आईब्रोज थिक एंड डार्क हो जाएंगे। आपको एक चम्मच कोकोनट ऑयल में विटामिन ई कैप्सूल को मिक्स कर कर रात को लगाना है। इससे आपके आईब्रोज थिक एंड डार्क हो जाएंगे और इसके कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं है, तो डरो मत। एंड अगर आप किसी फंक्शन में जा रहे हो और इंस्टेंट आईब्रोज को थिक एंड वेल शेप्ड करना है तो आपको आईलाइनर लेकर आईब्रोज को डार्क करना है। इससे टेम्पररी आपके आईब्रोज अच्छे लगेंगे। अब बारी आती है वो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की जो एक हैंडसम attractive face में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। सो वीडियो अभी तक देख रहे हो तो thank you so much bro. बहुत से लोग ये वीडियो बस देखकर चले जाएंगे, सब्सक्राइब नहीं करेंगे। अगर आपको आपकी लुक्स एंड पर्सनैलिटी को हैंडसम, गुड लुकिंग, अट्रैक्टिव बनानी है जिससे आप कहीं भी जाओ तो सब लोगों की अटेंशन सिर्फ और सिर्फ आप पर रहे, सो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दो, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस की अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहे एंड आप कुछ भी मिस ना कर पाओ। नंबर 6, Jawline. मॉडल के फेस को उनकी एक चीज बहुत अट्रैक्टिव बनाती है और वो है उनकी Jawline. शार्प Jawline से फेस सिमेट्रिकल एंड स्ट्रक्चर्ड में दिखता है। एंड अगर आपको आपका फेस अट्रैक्टिव बनाना है तो एक शार्प Jawline होनी ही चाहिए। Jawline लाने के लिए पहले आपको आपका फेस फैट कम करना होगा, जो मैंने फर्स्ट पॉइंट में ही बता दिया हूँ कि कैसा कम। इससे अच्छा फेशियल एक्सरसाइज करो या फिर Jawline की एक्सरसाइज भी कर सकते हो, जो आपको यूट्यूब पर आराम से मिल जाएंगी। Number 7, hair style. 50% looks depend करते हैं आपकी हेयर स्टाइल पर। एक अच्छी हेयर स्टाइल आपको जीरो से हीरो बना सकती है। हेयर स्टाइल ऐसी होनी चाहिए कि वो आपके फेस को और भी अच्छा दिखाए। आपको एक ऐसी हेयर स्टाइल रखनी है जो आपके फेस पर सूट हो। सबका फेस शेप अलग अलग होता है, सो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि किसी सेलिब्रिटी की हेयर स्टाइल कॉपी करेंगे तो वो आप पर सूट होंगी। आपको फेस शेप के अकॉर्डिंग हेयर स्टाइल रखनी है। अगर आपको आपके लिए बेस्ट हेयर स्टाइल जानना है तो ये वीडियो देखो एंड हाँ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ऐसे ही और वीडियोस के लिए।